दोस्तों बहुत बहुत स्वागता आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल हरसन रजा पर फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको 190 प्लस सर्विसेज प्रोवाइड कराती है इस एप्लिकेशन के अंदर दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे किस तरीके से आप इस इस एप्लिकेशन के अंदर easily sign up कर सकते हैं और sign in कर सकते हैं यह process जानेंगे और इस एप्लिकेशन की मदद से आप आपके bank का balance चेक कर पाएंगे और इस एप्लिकेशन की मदद से आप one bank to another bank आप easily payment को transfer कर पाएंगे निफ्टी की भी सुवीता इस एप्लिकेशन के अंदर आ और कई ऐसे सुवीदा है जो इस एप्लिकेशन के अंदर मौझूद है उन बिलो को आप इस एप्लिकेशन की मदद से एजीली पे कर पाएंगे और इसी एप्लिकेशन के अंदर आपको ऐसी सुवीदा दी गई है जिसकी मदद से आप आपके मॉबाईल का रिचार्ज कर पाए और Fastik की भी सुवीटा ले पाएंगे बहुत ही आसान तरीके से इसी application की मदद से आप घर बेथे आपकी debit card हुआ या फिर checkbook हुई यह सभी issue करा सकते इस application की मदद से आप आपके debit card की limit को increase और decrease कर सकते आप आपके international banking की सुवीटा भी इसी application की मदद से आप लाइक कर पाएंगे बहुत एजिली और इसी एप्लिकेशन की मदद से आप हेल्थ इंशुरेंस करा पाएंगे और कई ऐसे लोन मिंटों में आप इस एप्लिकेशन की मदद से अप लाइक कर पाएंगे तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम यही सारे टॉपिक पर बात करेंगे और यही सारी डीटेल जानेंगे आज की इस वीडियो में तो फ्रेंट्स वीडियो को इस तिल एंड तक देखते रहे ना इस एप्लिकेशन का नाम है बड़ोदरा M Connection प्लस इस एप्लिकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रप्शन में मिल जाएगा simple सा आपको हमारी इस वीडियो को open करना वीडियो को open करने के बाद नीचे description में आना होगा description में आने के बाद आपको इस application का link मिल जागा simple सा इस link पे आप जैसे ही click करेंगे या आपको play store पे लेचल जाएगा आप play store पे आजाएगे simple सा इस application को install के button पे click करना इंस्टॉल करने के बाद यह application इंस्टॉल हो जाएगी आपके phone के अंदर हम बढ़ते हैं किस तरीके से आप sign up कर पाएंगे इस application के अंदर सबसे पहले simple सा इस application को open कर लीजे यहाँ पे आपको login का option दिया है तो simple सा login पे click करेंगे अब यहाँ पे आपके mobile number को डालना है mobile number को verify करेगा अगर आपका जो आपके bank account में mobile number register है वही number आपको डालना है और एक रुपा आपका कटेगा message verification होगा message verification होने के बाद OTP receive होने के बाद OTP डालने के बाद आपको confirm हो जाएगा registration process पर click करना होगा registration आपको आपका debit card detail डालनी होगी debit card की last six visit डालने होगे और आपकी expiry date card के back side CVV number होते हैं उनको आपको डालना होगा simple सा उसको डालने के बाद आप registration process complete कर लेंगे आप application log के लिए आप आपकी thumb और finger का use कर सकते हैं फिर M pin को generate करेंगे आप आपका secret M pin को type करके आप easily register कर पाएंगे रजिस्टर करने के बाद आपको login करना होगा simple सा हम login पर click करेंगे login के बाद आपको यहाँ पर username और password जो हमने pin generate किया था या फिर आप आपकी finger print से भी open कर पाएंगे इस application को application login करने के बाद इस application का interface कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा इस application के अंदर आपको उपर की तरफ देखने को मिलेंगे logout option और notification option उसके जस्ट नीचे आपको देखने को मिलेगा username और आपका bank balance bank detail अब यहाँ पर dashboard पर आपको कुछ services दिखाई गी है अब सबसे पहली service आती है my account my account के अंदर आप easily आपका bank का balance चेक कर पाएंगे फिर उसक 50 से भी कर पाएंगे फिर थार्ड option है recharge आप इस application की मदद से recharge कर पाएंगे DTH mobile और बहुत सारे recharge easily आप इस application की मदद से कर पाएंगे अगर आप fix deposit करना चाहते हैं घर बेठे तो यहाँ पर इस option पर click करेंगे और आप fix deposit कर पाएंगे easily अगर आप insurance या investment करना चाहते हैं तो 5th option option है उस पर click करके आप insurance और investment कर सकते हैं 6th option आपको देखने को मिलेगा बिल पे बिल यानि कि आप आपके electricity बिल हुआ या फिर water बिल हुआ या credit card बिल हुआ ये सभी बिल इस service के through easily पे कर पाएंगे फिर आप fast track अगर यूज करते हैं तो यहाँ से आप fast track का recharge कर पाएंगे fast track क अगर आपकी shop है तो आप payment ले और दे सकते हो यानि कि यहाँ पर payment का option दिया गया है UPI की handle कर सकते हैं easily यहाँ पर cash on mobile cash on mobile की मदद से भी आप आपके mobile की मदद से payment को easily ले पाएंगे और दे पाएंगे my favorite option दिया गया है तो इस option के अंदर आप आपकी favorite services को पिंग कर पाएंगे easily request services का option दिया गया है request services पर आप click करेंगे तो वहाँ पर आपको आप आपकी checkbook issue कर पाएंगे credit card issue कर पाएंगे और बहुत सारी ऐसी services है जो bank जाना ना पड़े इसलिए आपको यह सुवीदा दी गई है कि यही से आप सब कुछ apply कर सके easily गरवेट है फिल लास्ट option दिया गया है debit card service आप इस option में जाकर आपकी international banking को on कर सकते है national services को on कर सकते है debit card limited को set कर सकते है आप monthly कितनी uses करना चाहते हो आपकी withdrawal पर या फिर online transaction पर या फिर बहुत सारी ऐसी services होती है जो हम अपने card से use करते है पर हम उसका miss use ना कर ले इस वज़े से हम अपने card पर limit को set कर देंगे तो यह सारी services इस application के अंदर मौजूद है तो मुझे उम्मीद थी यह सारी services आपको पसंद आई होगी इस application help you stay connected to your bank and stay safe in this time to break the channel दोस्तों अगर अभी तक आपने इतनी कमाल की application डाउनलोड नहीं किये तो जल्दी से डाउनलोड करें डाउनलोड करने के बाद आप इन सभी services का मज़ा उठा पाएंगे और फ्रेंट्स इतनी कमाल की वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजे हमारी इस वीडियो का करीम है 50 लाइक और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करेगा और मुझे कमेंट में जूरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लाइक दोस्तों अगर आप हमारे चाइनल पर नए तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर जो और पास में रिंग बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दीजे लेट टेस्ट नॉटिफिकेशन पाने के लिए थैंक यू सौमच फ्रेंड वीडियो देखने के लिए